हेलो दोस्तों, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आपके फेस पे भी इस तरीके से मस्से की समस्या है। काफ़ी सारे ब्राउन छोटे छोटे तिल हैं जो देखने में बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है और इसे आप नेचुरल तरीके से हटाना चाहती हैं। इसके ऊपर आप बहुत सारा पैसा खर्चा कर चुकी हैं लेकिन कोई भी रिजल्ट आपको नहीं मिला है। तो आज का वीडियो आपके लिए है। आज के इस वीडियो में आप सभी के साथ एक ऐसा ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा शेयर कर रही हूँ जो इंस्टेंट रिजल्ट देगा तिल और मस्से पे। हमारे शरीर पे जो tilaurMassa होता है दो तरह का होता है। एक होता है ब्लैक, उसका जो कलर होता है पूरी तरह से डार्क ब्लैक होता है, और दूसरा जो होता है वो रेड में होता है। तो दोनों का उपाय अलग-अलग आप लोग को बताने वाली हूँ, ध्यान से देखिएगा। आज का वीडियो आपके लिए है। अगर आप tilaurMassa से परेशान हो चुकी हैं, सब कुछ करने के बाद भी ये जाता नहीं है, और कई बार तो ऐसा होता है कि हम कुछ ऐसा सलूशन अपने फेस पे लगा लेते हैं जो कि उसका दाग रह जाता है। तो बिना दाग रहे तिल और मस्से को इतना आराम से ये सलूशन हटाएगा। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है और जो जो स्टेप बताया जा रहा है उसे फॉलो करिएगा। सबसे पहले मैं बता दे रही हूँ, स्किप करके देखेंगी इसका कोई नुकसान होगा तो बाद में कमेंट मत करिएगा, क्योंकि इसे लगाते समय बहुत ज़्यादा सावधानी पूर्वक आपको करना पड़ेगा और कुछ टिप्स है जो आप फॉलो नहीं करेंगी तो हो सकता है कि उल्टे नुकसान करे। तो ध्यान से देखिएगा, छोटा सा वीडियो है और आपके काम आएगा, बहुत सारा आपका पैसा बचेगा। सबसे पहले आपको क्या लेना है, आपने यहाँ पे लेना है अदरक, जो कि आप चाय में यूज करती होंगी, प्लस सब्जी वगैरह में पड़ता है। वही अदरक आपको यहाँ पे लेना है। पानी से धुल लीजिएगा क्योंकि इसमें काफ़ी सारा मिट्टी लगा होता है। पानी से धुलने के बाद इसका जो ऊपर का छिलका है वो भी आपको हटा लेना है। उसके बाद से आप कद्दूकस कर लीजिएगा, बहुत थोड़ा सा है तो इसका पेस्ट नहीं बन पाएगा, तो कद्दूकस कर लीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से हमारे फेस पे अगर एक दो tilaurMassa हो तो खूबसूरती को बढ़ा देता है, खूबसूरत स्किन लगने लगता है। लेकिन बहुत ज़्यादा अगर हो जाए, और एक और बात मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि अगर आपके फेस पे दो तीन है तो फैलता है, ये फैलता है tilaurMassa जो है ना, अगर इसका टाइम से इलाज ना किया जाए तो पूरे स्किन पे फैल जाएगा। तो टाइम रहते हुए इसका इलाज आप करिए, वो भी नेचुरल तरीके से। जो अदरक था उसे हम कद्दूकस कर लिए हैं। कद्दूकस करने के बाद इसके अंदर जो रस है, हमें सिर्फ एक स्पून इसका रस चाहिए। आप सभी के सामने पूरा प्रोसेस मैं दिखा रही हूँ, तो ध्यान से देखिएगा।
इसके रस में बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है, बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं, लेकिन इसमें एक ऐसा गुण पाया जाता है जो til aurMassa को इंस्टेंट हटाने में मदद करेगा। इसमें जो चीज़ें हम मिक्स करेंगे वो मिल के til aurMassa को बिना स्किन को नुकसान पहुंचाए, बिना दाग छोड़े हटा देगा आराम से। तो ध्यान से देखिएगा। अदरक का रस हम यहाँ पे निकाल लिए हैं एक स्पून। इसे बनाकर आप रखिएगा मत, पहले ही मैं बता दे रही हूँ, नहीं तो बहुत सारे लोग थोड़ा सा आलसी होते हैं, वो सोचते हैं कि एक बार हम बनाए महीनों दिन यूज करें, तो नेचुरल चीज़ें आप इतना दिन तक यूज नहीं कर सकती हैं। एक स्पून हम यहाँ पे इसका रस लिए हैं, जो कि आप लोग को मैं स्पून से नाप करके भी दिखा दे रही हूँ। इतना ही चाहिए, मेजरमेंट बहुत ज़रूरी है इस सोल्यूशन को तैयार करने के लिए। अब दूसरी चीज़ हम यहाँ पे क्या लेने वाले हैं, तो इस तरीके का आपको मार्केट में चूना मिल जाएगा, जो कि मतलब कि जहाँ पे पान वगैरह मिलता है ना, खाने वाला पान, तो आपको वहाँ पे आराम से ईजिली मिल जाएगा। या तो बहुत सारे लोग जो सुरती होता है खाते हैं, उसमें भी छोटे-छोटे पैकेट आता है इस तरीके से। तो आपको यहाँ पे चूना लेना है जो कि खाने में यूज होता है, ठीक है, खाने वाला चूना ही आपको यहाँ पे लेना है। और थोड़ा सा मतलब कि मटर के दाना के बराबर आपने यहाँ पे चूना लेना है, ज़्यादा नहीं। और ये थोड़ा सा पैकेट फट भी गया है, आप लोग देख सकते हैं, जहाँ से इसको निकलना चाहिए वहाँ से नहीं निकला है, फट गया है। चलिए कोई बात नहीं, हम यहाँ पे मटर के दाना के बराबर इसमें चूना ऐड किए हैं। अब आप लोग देखिए जैसे ही इसमें पड़ा है इसका जो रिएक्ट है आप लोग देख सकते हैं। इसी तरीके से til aurMassa को तुरंत हटाएगा, वो भी बिना स्किन को नुकसान पहुंचाए। इसका कलर चेंज हो गया है आप सभी के सामने ही, तो परेशान मत होइएगा। देखिए अगर आपके फेस पे तिल है, मस्सा है और आप इसे नहीं लगाना चाहती हैं तो थोड़ा सा गर्दन पे, गर्दन पे होगा भी, हाथ पैर पे भी बहुत सारे लोगों को हो जाता है, तो आप फेस के बजाय हाथ और पैर पे, गर्दन पे, पीछे पीठ पे लगाकर देखिएगा कि ये आपकी स्किन को सूट कर रहा है कि नहीं। काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेमेडी है, तो सावधानी पूर्वक आपको इसे लगाना है। इधर उधर मत करिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा, ठीक है। एक एक प्रोसेस मैं आप सभी के साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ ताकि आप कोई गलती ना करें। अगर स्किन पे लगेगा तो आपका स्किन वहाँ पे काफ़ी हद तक रेड पड़ जाएगा। आपको सिर्फ उसी एरिया को कवर करना है जहाँ पे til aurMassa अपना जगह बनाया है, जहाँ का स्किन डार्क पड़ गया है, सिर्फ उसी एरिया को कवर करना है, ठीक है।
अब आपको क्या करना है कि इसे अच्छे से स्पून की सहायता से मिक्स कर लेना है, ठीक है। मिक्स करेंगी तो ये दोनों चीज़ें मिलके थोड़ा सा थिक भी हो जाएगा और अच्छे से मिक्स भी होगा। अब इसमें और हम क्या मिक्स करेंगे उसे दिखाने से पहले हर बार की तरह आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आती है, अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करिएगा और आप भी इस फैमिली का हिस्सा बन सकती हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। आपको कुछ भी नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अब आपको लगाना कैसे है, देखिए इसमें हम कुछ भी अब मिक्स नहीं करेंगे, जो कि ये दोनों अपने आप में ही काफ़ी है tilaurMassa को रिमूव करने के लिए। लगाना कैसे है, आप यहाँ पे इस तरीके से माचिस का तीली भी ले सकती हैं या तो टूथपिन भी ले सकती हैं, जो भी आपके पास इजीली मिल जाए। और आपको सिर्फ उसी एरिया को कवर करना है जहाँ पे tilaurMassa है, ठीक है। अलग स्किन पे ना लगे, पहले मैं बार-बार बोल रही हूँ कि अलग स्किन पे मत लगाइएगा, सिर्फ आपको उसी एरिया को कवर करना है और बहुत सावधानी पूर्वक से लगाने से पहले आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा जहाँ पर भी आप इसे लगाना चाहती हैं, ठीक है। पीछे गर्दन पे बहुत सारे लोगों की ये समस्या होती है, हाथ पैर पे काफ़ी बड़े-बड़े मस्से, दो जगह ज़्यादा tilaurMassa होता है, फेस पे और पीछे गर्दन पे, नेक पे, यहाँ पे tilaurMassa की समस्या कुछ ज़्यादा ही होती है। और इसके आने के बहुत सारे रीजन हैं, जैसे कि बहुत सारा केमिकल प्रोडक्ट यूज करना, हेल्दी डाइट ना लेना, प्लस आप ऐसे धूप में जाती हैं, धूप के वजह से भी तिल काफ़ी ज़्यादा निकलने लगता है हमारे फेस पे। तो जब भी आप धूप में जा रही हैं सनस्क्रीन का यूज करिए, प्लस हेल्दी डाइट लीजिए अगर tilaurMassa आपको परेशान कर दिया है, और सिर्फ नेचुरल चीज़ें ही कुछ ना कुछ लगाया करिए, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आप लोग को एक और सीक्रेट की बात बता दूं। सबसे पहले आप इस तरीके से लगाकर 10 मिनट के लिए छोड़िएगा, ज़्यादा टाइम के लिए आपको नहीं छोड़ना है, 10 मिनट काफ़ी होगा। उसके बाद से आपको यहाँ पे एक कॉटन लेना है, कॉटन से क्लीन कर दीजिएगा। दिन में आपको सिर्फ 2 बार करना है, सुबह और शाम। इसे लगाकर बाहर आपको धूप में नहीं जाना है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। तो ठंडे एरिया में थोड़ा देर के लिए बैठ जाइएगा फैन के नीचे और 10 मिनट काफ़ी होगा। अब जिनके स्किन पे रेड कलर का मस्सा है, तिल है, वो लोग क्या लगा सकते हैं? तो देखिए डियर, आपको एप्पल का जूस यानी सेब का रस, फ्रेश सेब का रस निकालिएगा और कॉटन की सहायता से, अगर वो अलग स्किन पे लग भी जाता है तो कोई बात नहीं, आपको सेव का रस लगाना है, सिरका नहीं, रस जो फ्रेश सेव होता है ना उसका रस निकाल कर उसका रस लगाइएगा, वो बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। आपके स्किन पे रेड मस्सा है, ठीक है। बाकी अगर बहुत ज़्यादा पुराना है, ब्लैक हो गया है, बड़ा ख़राब सा लगता है, अजीब सा गंदा सा लगता है, अगर फेस पे मस्सा हो जाए तो अजीब सा स्किन देखने में लगता है। तो ब्लैक है, बहुत पुराना है तो आप इसे लगाइएगा। सिर्फ तीन से चार बार लगाने में ही आपको फ़र्क दिखेगा। धीरे धीरे छोटा छोटा पीस कट के निकलने लगेगा। जो मस्सा है ना वो छोटा छोटा पीस में कट के निकलने लगेगा और सिर्फ तीन से चार बार में वो हट जाएगा। वो भी बिना स्किन पे दाग रहे, दाग भी नहीं रहेगा, ऐसा नहीं कि दाग रहेगा, वो नॉर्मल हो जाएगा हफ्ता दस दिन में। तो ये वीडियो आप लोग को कैसी लगी? हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो था। दीदी आप इस टॉपिक पे फिर से वीडियो शेयर करिए। बहुत पहले मैं शेयर की थी जो कि आप लोग को बहुत पसंद आया था, पर हर एक चीज़ें हर लोगों को सूट नहीं करता है, सबका स्किन टाइप अलग होता है, तो आप लोग समझ सकते हैं। तो आज जो घरेलू ट्रीटमेंट आप सभी के साथ मैं शेयर की हूँ, बड़े ही कमाल का रिजल्ट देगा। बस आप सही तरीके से इसे कर लीजिएगा, उसके बाद अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तीन चार बार लगाइएगा ज़रूर। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोग मेरे वीडियो को कहाँ कहाँ से देखते हैं कमेंट करेंगे, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगा। आप सभी के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो शेयर करती हूँ और काफ़ी रिसर्च करने के बाद इस रेमेडी को लेकर के आई हूँ आप सभी के लिए, तो आप इसे ट्राई करिएगा, हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ। और थोड़ा सावधानी पूर्वक इधर उधर करके मत बनाइएगा, जल्दबाजी मत करिएगा, ठीक है। मैं आप सभी से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।